हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel today's dawn education में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम इस सीरीज़ में sana sana hath jori चैप्टर थर्ड के क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं। तो अभी हम क्वेश्चन नंबर सिक्स को सॉल्व करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। जितेन नारगे की गाइड की भूमिका के बारे में विचार करते हुए लिखिए कि एक कुशल गाइड में क्या गुण होते हैं। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर है, यहाँ है नारगे। नारगे एक कुशल गाइड था। वह अपने पेशे के प्रति समर्पित था। उसे सिक्किम के हर कोने के विषय में भरपूर जानकारी थी, इसलिए वह एक अच्छा गाइड था। एक कुशल गाइड में निम्नलिखित गुण होना आवश्यक है। देखते हैं, पहला पॉइंट है इसमें, एक गाइड अपने देश व इलाके के कोने-कोने से भली भांति परिचित होता है, अर्थात उसे संपूर्ण जानकारी होनी चाहिए। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है, उसे वहाँ की भौगोलिक स्थिति, जलवायु और इतिहास की संपूर्ण जानकारी होनी चाहिए। फिर है, एक कुशल गाइड को चाहिए कि वह अपने भ्रमणकर्ता के हर प्रश्नों के उत्तर देने में सक्षम हो। यहाँ पे है भ्रमणकर्ता, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, एक कुशल गाइड को अपनी विश्वसनीयता का विश्वास अपने भ्रमणकर्ता को दिलाना चाहिए, तभी वह एक आत्मीय रिश्ता कायम कर सकता है। यहाँ पर भी इस तरह से लिखना है कर्ता, ठीक है। नेक्स्ट है, गाइड को कुशल बुद्धिमान व्यक्ति होना आवश्यक है ताकि समय पड़ने पर वह विशेष परिस्थितियों का सामना, यहाँ पर है विशेष, ठीक है, विशेष परिस्थितियों का सामना अपनी कुशलता और बुद्धिमानी से कर सके और अपने भ्रमणकर्ता की सुरक्षा कर सके। कर्ता जैसा कि आप जानते हैं इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, आइए देखते हैं इसको। गाइड को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि भ्रमणकर्ता की रुचि पूरी यात्रा में बनी रहे ताकि भ्रमण करने का प्रयोजन सफल हो सके। इसके लिए उसे हर उस छोटे बड़े प्राकृतिक रहस्य और बातों का ज्ञान हो जो यात्रा को रुचिपूर्ण बनाए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, एक कुशल गाइड की वाणी प्रभावशाली होना आवश्यक है। इससे पूरी यात्रा प्रभावशाली बनती है और यात्रा में रुचि भी बनी रहती है, ठीक है। तो ये रहा आपका question number six. I am sure ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम लाते हैं आपके लिए ऐसी ही सॉल्यूशन वाली वीडियोस। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए कीप लर्निंग, बी कनेक्टेड और देखते रहिए टुडेज dawn education.